नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का solution with Rishabh YouTube channel में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में idioms and phrases से रिलेटेड एक Practice Set लिया है। इस Practice Set में थर्टी क्वेश्चन कवर करेंगे। आप लोगों को जरूर बताना कि आप लोगों ने थर्टी में से कितना स्कोर किया है और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक दो दिन बाद मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए और आप लोग यूट्यूब चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यूट्यूब चैनल ज्वाइन करते ही आपको सभी वीडियोज़ का पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा और उसका पासवर्ड आपको चैनल के कम्युनिटी सेक्शन में या फिर चैनल के मेंबरशिप सेक्शन में आपको मिल जाएगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप सभी लोग जो है चैनल को ज्वाइन कर लीजिए पीडीएफ के लिए और आप लोग कितना स्कोर किए हैं थर्टी में से ज़रूर बताएँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पे पहले आप विजिट किए, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है, question number one, once in a blue moon. तो once in a blue moon मतलब क्या होता है, आप लोग पहले सोच लीजिए। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा टू हैपन वेरी रेयरली। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, टू हैपन वेरी रेयरली मतलब कभी कभी। तो once in a blue moon, आप लोग इसको ट्रिक से याद रखिए कि once in a blue moon की मतलब जो ब्लू मून है ये कब आपको आसमान में दिखता है, तो ब्लू मून जो है आपको कभी कभी दिखता है। तो टू हैपन वेरी रेयरली मतलब कि कभी कभी। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, once in a blue moon मतलब टू हैपन वेरी रेयरली मतलब कभी कभी। अगला जो क्वेश्चन है question number two, wear your heart on your sleeve. तो इसका आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो wear your heart on your sleeve मतलब होता है कि मेक वंस फीलिंग अपेरेंट, मतलब कि भावुक होना। तो यहाँ पे जो है मेक वंस फीलिंग अपेरेंट, तो यहाँ पे आप लोग हार्ट से याद रखिए, your heart on your sleeve, तो मतलब कि, कि किसी को हर्ट करना मतलब कि भावुक होना। तो यहाँ पे इसका मतलब हो जाएगा। तो आप हार्ट से आप लोग याद रख सकते हैं इसको, मेक वंस फीलिंग अपेरेंट मतलब कि भावुक होना, इमोशनल। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन यहाँ पे इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो थर्ड है, a drop in the bucket. A drop in the bucket मतलब कि आपको ऐसा लग रहा होगा कि बाल्टी में पानी की बूंद एक डाल देना, तो इसमें क्या फ़र्क पड़ेगा, कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो जो एक बूंद होगा, जो ड्रॉप होगा, ये समझ में ही नहीं आएगा कि कहाँ चला गया है। तो मा, मान के चलो कि ऊँट के मुंह में जीरा के बराबर, तो ऊँट के मुंह में जीरा के बराबर, तो यहाँ पे जो है ये हो जाएगा a very small amount compared with what is needed, मतलब जितना ज़रूरत है उतना नहीं, बिल्कुल ना के बराबर। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। A drop in the bucket मतलब होता है ऊँट के मुंह में जीरा, ऊँट के मुंह में जीरा। तो यहाँ पे जो है a very small amount compared with what is needed, तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर जो फोर है, all bark and no bite. तो all bark and no bite मतलब होता है जो भौंकते हैं वो काटते नहीं। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा, आप लोग पहले सोच लीजिए। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, to be full of big talk but lacking action. तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, जो भौंकते हैं वो काटते नहीं हैं। तो to be full of big talk मतलब जो बड़ी बड़ी बातें करते हैं बट लैकिंग एक्शन मतलब कोई एक्शन ही नहीं लेते हैं। तो यहाँ पे जो है केवल यहाँ पे बी ऑप्शन यहाँ पे इसका करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है, अगर आपको मेरी मेहनत पसंद आ रही है तो वीडियो को आप लोग जो है लाइक और शेयर जरूर किया करें। अपने दस फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, इसमें दिया है आ डाइम आ डजन। तो आ डाइम आ डजन मतलब होता है क्या? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा very common and of no particular value. तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, मतलब कि थोक के भाव। तो यहाँ पे very common and of no particular value मतलब कोई निर्धारित वैल्यू नहीं है उसका, कोई मतलब थोक के भाव। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है, इसमें दिया है a fool and his money are easily parted. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे जो है इसका जो मतलब हो जाएगा ये हो जाएगा a foolish person spends money carelessly and will soon be penniless. तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा कि मतलब कि मूर्ख के पास धन नहीं ठहरता, इसका मतलब हो जाएगा a fool and his money are easily parted, मतलब a foolish person spends money carelessly and will soon be penniless. तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number seven, feeding frenzy. तो फीडिंग फ्रेंजी क्या होता है, तो आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो फीडिंग फ्रेंजी मतलब होता है कि किसी वस्तु की प्राप्ति हेतु, किसी वस्तु की प्राप्ति हेतु पागलपन तक की सीमा की प्रतियोगिता। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, an episode of frantic competition for something. तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। किसी भी वस्तु को प्राप्त करने के लिए जो पागलपन की जो सीमा की प्रतियोगिता होती है उसको कहते हैं फीडिंग फ्रेंजी। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number eight, head over heels. तो हेड ओवर हील्स मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कंप्लीटली, मतलब कि पूरी तरह से। तो to be madly in love, तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। हेड ओवर हील्स मतलब होता है to be madly in love, मतलब कि पूरी तरह से या फिर कंप्लीटली। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें।
अगला जो क्वेश्चन है question number nine, to spill the beans मतलब क्या होता है? तो आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो टू स्पिल द बीन्स मतलब होता है कि अनजाने में भेद खोल देना, तो अनजाने में कोई सीक्रेट बता देना। तो यहाँ पे जो है इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन इसका ए करेक्ट हो जाएगा, to reveal secret information unintentionally, मतलब कि अनजाने में, तो अनजाने में किसी मतलब कि सीक्रेट बात को बता देना। तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। टू स्पिल द बीन्स मतलब होता है to reveal secret information unintentionally, तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन जो है add fuel to the fire. तो add fuel to the fire आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे डी करेक्ट हो जाएगा। Add fuel to the fire मतलब होता है आग में घी डालना। तो मतलब किसी भी, जैसे कोई भी चीज़ हो रही है, जैसे कोई दो लोगों में फाइट हो रही है, तो उसमें जो है तीसरा बंदा जो है उसको भड़का रहा है मतलब लड़ाने के लिए। तो यहाँ पे जो है आग में घी डालने की बात जैसी हो रही है, तो यहाँ पे हो जाएगा cause a situation to become worse, मतलब कि सिचुएशन जो है सुधरने की बजाय और ज़्यादा बिगड़ जाए, तो उसको ही कहते हैं add fuel to the fire, तो आग में घी डालना। तो यहाँ पे इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number eleven, a slap on the wrist, तो इसका मतलब जो है आप लोग पहले सोच लीजिए। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा वार्निंग, मतलब कि चेतावनी। तो यहाँ पे जो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा अ माइल्ड पनिशमेंट, तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। A slap on the wrist मतलब होता है अ माइल्ड पनिशमेंट या फिर चेतावनी या फिर वार्निंग, तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number twelve, to lose one's head, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा आप लोग पहले सोच लीजिए। तो इसका मतलब जो हो जाएगा कि आपा खो देना। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा, टू बिकम कंफ्यूज्ड और ओवरली इमोशनल अबाउट समवन और समथिंग। तो टू लूज वंस हेड मतलब होता है आपा खो देना। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number thirteen, to be pushing up disease, तो इसका मतलब जो हो जाएगा आप लोग पहले सोच लीजिए। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा यहाँ पे बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, to be dead and buried. तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, मृत को दफनाना मतलब मरे हुए को दफनाना। तो यहाँ पे to be dead and buried, तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, to be pushing up disease, तो यहाँ पे इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number thirteen, to be pushing up disease, तो इसका मतलब जो हो जाएगा आप लोग पहले सोच लीजिए।
तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा यहाँ पे बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, to be dead and buried. तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, मृत को दफनाना, मतलब मरे हुए को दफनाना। तो यहाँ पे to be dead and buried, तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। To be pushing up disease, तो यहाँ पे इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 14, a blessing in disguise. तो अ ब्लेजिंग इन डिस्गाइज मतलब क्या होता है, आप लोग पहले सोच लीजिए कि दुख के वेश में सुख, मतलब कि दुख के बदले सुख आपको मिल जाए तो उसको कहते हैं अ ब्लेजिंग इन डिस्गाइज। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, a misfortune that eventually has good results. तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, दुख के भेष में सुख मिलना, तो मतलब दुख के बदले सुख, तो यहाँ पे हो जाएगा इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, a misfortune that eventually has good results, option यहाँ पे इसका ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15 जो है, action speak louder than words. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा what someone does mean more than what they say they will do, मतलब कि करनी जो है कथनी से ताकतवर होती है। जो करनी है, जो आदमी करता है वो जो है कथनी से ताकतवर होता है, मतलब जो वो बोलता है उससे ताकतवर होती है। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, action speak louder than words. तो यहाँ पे हो जाएगा what someone does mean more than what they say they will do. तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16 जो है, two heads are better than one, मतलब कि एक से भले दो। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा, it is helpful to have the advice of a second person. तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, two heads are better than one, मतलब it is it is helpful to have the advice of a second person. तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, एक से भले दो। अगला जो क्वेश्चन है question number 17, when it rains it pours. तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा आप लोग पहले सोच लीजिए। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा when something bad occurs it usually occurs more than once. तो यहाँ पे जो है कंगाली में आटा गीला के हिसाब से यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, when something bad occurs it usually occurs more than once. तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18 जो है, इसमें दिया है एन एक्स टू ग्रिंड। तो एन एक्स टू ग्रिंड मतलब होता है कि स्वार्थ रखना, कि अपना स्वार्थ रखना। तो यहाँ पे इसका जो है बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, to have a problem with something और समवन। तो ऑप्शन जो है इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। स्वार्थ रखना इसका मतलब हो जाएगा an axe to grind. Friends, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है question number 19, down to the wire. तो डाउन टू द वायर मतलब क्या होता है कि इसका मतलब होता है कि वेरी नियर, मतलब कि बहुत नज़दीक। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा to denote a situation whose outcome is not decided until the very last minute. तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। डाउन टू द वायर मतलब होता है बहुत नज़दीक, to denote a situation whose outcome is not decided until the very last minute. Option यहाँ पे इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20 जो है फ्ली मार्केट। तो फ्ली मार्केट मतलब क्या होता है, कबाड़ी बाजार। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा a street market selling second hand goods. तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। गुड्स का मतलब होता है सामान, ये जो है गुड मतलब होता है अच्छा, अगर इसमें हम एस लगा देते हैं तो ये हो जाता है सामान। तो यहाँ पे जो है इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे इसका सी करेक्ट हो जाएगा। फ्ली मार्केट होता है कबाड़ी बाजार, तो a street market selling second hand goods. तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 21, cock and bull story. Cock and bull story मतलब क्या होता है कि बिना सिर पैर की कहानी, मतलब जिसकी कोई शुरुआत नहीं हुई हो और ना ही किसी का अंत हुआ हो, ऐसी कहानी, तो उसको कहते हैं an implausible story used as an excuse. तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बिना सिर पैर की कहानी को बोलते हैं cock and bull story. Option यहाँ पे जो है इसका ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22 जो है स्कॉट फ्री। स्कॉट फ्री मतलब क्या होता है? स्कॉट फ्री मतलब होता है कि विदाउट सफरिंग एनी पनिशमेंट और इंजरी, मतलब कि सही सलामत। स्कॉट फ्री मतलब होता है विदाउट सफरिंग एनी पनिशमेंट और इंजरी, मतलब कि बिना किसी बीमारी या फिर पनिश या फिर कोई चोट के मतलब पहुंच जाना सही सलामत। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 23, a picture paints a thousand words. तो मतलब कि तस्वीर जो है बहुत बयान करती है, तो बहुत बयान करती है मतलब कि यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा an image of a subject conveys its meaning और essence more effectively than a description does. तो यहाँ पे जो है एक जो तस्वीर है बहुत बयान करती है, मतलब कि बहुत सुराग बताती है। तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24 जो है at the drop of a hat. तो at the drop of a hat मतलब क्या हो जाएगा कि इमीडिएटली, मतलब कि तुरंत। तो यहाँ पे जो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा विदाउट हेजिटेशन और गुड रीज़न। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। इमीडिएटली भी बोल सकते हैं at the drop of a hat, without hesitation या फिर गुड रीज़न। तो यहाँ पे जो है इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 25, by the seat of one's pants. तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा आप लोग पहले सोच लीजिए। तो by the seat of one's pants मतलब होता है अपने बलबूते पर, मतलब कि अपने बलबूते पर। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। To do it using only one's own experience और जजमेंट। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। By the seat of one's pants मतलब होता है to do it using only one's own experience और जजमेंट। ऑप्शन यहाँ पे इसका सी करेक्ट हो जाएगा, अपने बलबूते पर। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26 जो है, इसमें जो है to bend over backwards. To bend over backwards मतलब होता है कि हर संभव प्रयास करना, तो हर कोशिश करना। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। To make every effort, every effort to achieve something specially to be fair और हेल्पफुल। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, हर संभव प्रयास करना। तो यहाँ पे जो है टू बेंड ओवर बैकवर्ड्स, तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। To make every effort to achieve something specially to be fair और हेल्पफुल। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question 27, apple of my eye. तो एप्पल ऑफ my आई मतलब होता है कि बहुत प्यारा या फिर आंख का तारा। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा someone that one cherishes above all others. तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। एप्पल ऑफ my आई मतलब होता है बहुत प्यारा या फिर आंख का तारा। तो यहाँ पे someone that one cherishes above all others, तो यहाँ पे इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 28, description is description. अगला जो क्वेश्चन है question 28, description is the greater part of a valour. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन इसका बी करेक्ट हो जाएगा, caution is preferable to rash bravery. तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। मुसीबत के वक्त में निकलने में ही बहादुरी है, इसका मतलब हो जाएगा description is the greater part of a valour मतलब होता है caution is preferable to rash bravery. तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगले जो क्वेश्चन है question 29, too many cooks spoil the broth. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा।
तो यहाँ पे इसका मतलब जो हो जाएगा, if too many people are involve in a task और activity it will not be done well. मतलब कि किसी काम में या फिर किसी टास्क में या फिर किसी एक्टिविटी में बहुत ज़्यादा लोगों को शामिल करना और उसमें से कोई भी सही से काम ना करे तो उसको ही कहते हैं। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। मतलब कि जहाँ मिले पांच माली वहाँ बाग सदा खाली। आपको अगर पांच माली मिल जाते हैं, आपने जो है उनको काम पर लगा दिया है और वही सब जो है बाग का जो है बाग में आपको कुछ करने को बताया है और वही माली जो है बाग को छोड़कर कहीं और काम में मतलब कहीं और व्यस्त हो जाए अपने काम में, तो वही उसी को कहावत को कहते हैं कि आपने कोई टास्क दिया या फिर किसी एक्टिविटी में शामिल किया किसी बंदों को, तो वो एक भी जो है सही से काम ना करें तो उसी को बोलते हैं कि too many cooks spoil the broth. मतलब कि जहां मिले पांच माली वहां बाग सदा खाली। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी, इस वीडियो का लास्ट जो है इजी कम इजी गो। मतलब कि इजी कम इजी गो मतलब क्या होता है? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा something acquired without effort may be lost without regret. मतलब कि हराम की कमाई या फिर हराम की गवाई। मतलब कि हराम की कमाई जो है, जैसे आपने बिना बिना मेहनत के कोई चीज़ की मतलब कि कोई चीज़ हासिल कर ली और वो जब आप गमा दें उस चीज़ को आप, तो भी आपको कोई उसमें रिग्रेट फील ना हो, तो उसी को कहते हैं इजी कम इजी गो। तो यहाँ पे हो जाएगा something acquired without effort may be lost without regret. Option यहाँ पे जो है इसका डी करेक्ट हो जाएगा। थैंक यू फ्रेंड्स, आप लोगों ने यहाँ पे थर्टी में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक दो दिन बाद मिल जाएगा और उस जो पीडीएफ होगा उसका पासवर्ड आपको जो है चैनल के कम्युनिटी सेक्शन में मिल जाएगा। तो आप जब चैनल को ज्वाइन करेंगे, जो सब्सक्राइब बटन के बगल में आपको ज्वाइन बटन आ रहा होगा, अगर आप चैनल को ज्वाइन करेंगे तभी आप उस पीडीएफ का जो है चैनल के कम्युनिटी सेक्शन में पासवर्ड आपको मिलेगा। तो मिलते हैं न्यू वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगर आप चैनल पे पहले आप विजिट किए हैं, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।